यहाँ पर तीन कटोरे रखे हैं, इसमें एकदम ठंडा पानी, इसमें गर्म पानी और ये बीच वाले में गुनगुना पानी है। अब राइट हैंड को हम इस ठंडे पानी में डुबोते हैं और लेफ्ट हैंड को गर्म पानी में। अब दोनों हाथों को गुनगुने पानी में डाल देते हैं और सरप्राइजिंगली दोनों हाथों को अलग-अलग फील होता है। जो हाथ ठंडे पानी में था उसे गुनगुना पानी गर्म फील होता है और गर्म पानी वाले हाथ को वही गुनगुना पानी ठंडा फील होता है। इसका मतलब ये है कि हमारा शरीर ठीक से नहीं बता पाता कि कोई चीज कितनी गर्म है या ठंडी। अगर हमारा शरीर गर्म है तो हमें नॉर्मल चीजें भी ठंडी लगने लगती हैं। आपको बुखार हुआ होगा तब आपने महसूस भी किया होगा। इसी कमी को दूर करने के लिए 1610 के आसपास गैलीलियो ने पहला thermometer भी बनाया, जिससे हम टेम्परेचर माप सकते हैं, ताकि एग्जैक्टली ये पता कर सकें कि कोई वस्तु कितनी ठंडी है या कितनी गर्म। आज हम खुद का thermometer बनाएंगे और ये देखेंगे कि वो काम कैसे करता है। इसको बनाने के लिए हमें एक ग्लास बोतल, ट्रांसपेरेंट स्ट्रॉ, एक फोम का टुकड़ा और कलर्ड पानी चाहिए। सबसे पहले हम बोतल में थोड़ा सा कलर्ड पानी डालेंगे, फिर एक फोम का टुकड़ा लेंगे जो कि बोतल के मुंह पर एकदम टाइट फिट आए। अब फोम में से स्ट्रॉ को जाने के लिए एक होल करेंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि स्ट्रॉ इस फोम शीट में और ये फोम का टुकड़ा इस बोतल में अच्छे से फिट हो जाए। इसके लिए हम ग्लू भी लगा सकते हैं ताकि एकदम एयर टाइट सीलिंग हो जाए। एक और ध्यान देने वाली बात यह है कि स्ट्रॉ का निचला सिरा पानी में डूबे रहना चाहिए। हमारा ये thermometer बनकर तैयार है। अब जैसे ही हम अपने हाथों को रगड़कर बोतल पर रखते हैं, स्ट्रॉ में पानी ऊपर चढ़ने लगता है। चलिए अब ये देखते हैं कि ऐसा हुआ क्यों। हाथों को आपस में रगड़ने से वो फ्रिक्शन की वजह से गर्म हो जाते हैं। हाथों की काइनेटिक एनर्जी हीट एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है और जब हम बोतल को पकड़ते हैं तो बोतल के अंदर की हवा का टेम्परेचर भी बढ़ जाता है। किसी भी गैस का टेम्परेचर बढ़ने पर उसका प्रेशर भी बढ़ जाता है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म करने पर गैस के मॉलिक्यूल तेजी से मूव करने लगते हैं और उस तेज मूवमेंट के कारण वो कंटेनर की सरफेस पे तेजी से टक्कर मारते हैं और उस वजह से गैस का प्रेशर बढ़ जाता है। टेम्परेचर बढ़ने की वजह से हवा का प्रेशर बढ़ जाता है और बढ़ा हुआ प्रेशर पानी पर फोर्स लगाता है और पानी स्ट्रॉ वाले रास्ते से ऊपर आ जाता है। तो जितना ज्यादा टेम्परेचर उतना ज्यादा प्रेशर और उतनी ही ज्यादा स्ट्रॉ में पानी की हाइट। अलग-अलग टेम्परेचर के लिए आप स्ट्रॉ पर मार्किंग भी कर सकते हैं। बोतल की जगह हम टेस्ट ट्यूब का यूज भी कर सकते हैं और आराम से thermometer को पॉकेट में डालकर घूम सकते हैं। ये thermometer को बनाने के लिए हमने कांच की बोतल का यूज किया है क्योंकि प्लास्टिक की बोतल दब जाती है और स्ट्रॉ में एक्स्ट्रा पानी ऊपर चढ़ जाता है, जिससे एक्यूरेसी कम हो जाती है। तो अगली बार जब भी किसी को बुखार हो, अपने खुद के बनाए हुए thermometer से उसका टेम्परेचर नापें। आधा बुखार तो science के मजे से ही उतर जाएगा। Thank you.